एक तरफ जहां जंतरमंतर पर बैठे पहलवानों का धर्ना जारी है वहीं दूसरी और ग्रिजबूशन शरण सिंग भी चुपने को तयार नहीं है हाँ पंचायत ने उनके नार्को टेस्ट की अभी मांगी ही थी कि सांसत कैसर गंज नहले पर दहला मारते हुए टेस्ट को तयार हो गए है पर एक शर्थ के साथ है ग्रिजबूशन ने अपने फेस्बुक पर एक पोस्ट शेयर की है जिसमें उन्होंने साफ शब्दों में लिखा है कि वो अपने नार्को पोलिग्राफी और लाई डिटेक्टर टेस्ट के लिए तयार हैं लेकिन उनकी शर्थ है कि उनके साथ ही प्रदर्शनकारी पहलवा विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया का भी टेस्ट होना चाहिए अपने फेस्बुक पर उन्होंने लिखा है मैं अपना नार्को टेस्ट पोलिग्राफी टेस्ट या लाई डिटेक्टर करवाने के लिए तयार हूँ लेकिन मेरी शर्त है मेरे साथ विनेश फोगाट औ और हमेशा कायम रहने का देश्वासियों को वादा करता हूँ रगुकुल रीत सदा चली आई प्राण जाए पर वचन न चाई जै श्री राम तो ये थे ब्रिजबुशन शर्ण सिंग के बोल जो उन्होंने फेस्बुक के माध्यम से शेयर किया है हम आपको बता दें कि ब् कार भी दर्सकी है दुई बुशन के नार्को टेस्ट के राजी होने से पहले खाप पंचायत ने उनके टेस्ट की मांग उढ़ाई थी रहोतक में खाप पंचायत ने महन 24 के इतिहासिक चबूत्रे पर बड़ा फैसला किया कहा कि आने वाली 28 मई को नई संसत्भवन में महिल का खाप पंचायत होगी वहाँ जो भी निरणा लिया जाएगा उसे खाप पंचायत पूरा करेंगी खाप पंचायत में निरणा लिया गया कि बुशन शर्म सिंग की चल्द गिरफतारी हो और उनका नार्को टेस्ट हो 23 मई को दिल्ली में पहलवानों की ओर से निकाले जान को पर खुद ही अपना नार्को टेस्ट कराने को तैयार हो गया हो सांसत की हामी के बाद अब देखना ये है कि प्रदर्शन कारी पहलवान और खाप पंचायतों का क्या रूख होगा क्या विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया भी होंगी अपने टेस्ट को तैयार सांसत की रजामंदी के बाद क्या रहेगा खाप पंचायत करो या फिर कहीं राजनीती के खेल की बली चर जाएगा फिर से ये प्रदर्शन का गौर तलब है ब्रिजबूशा चरण सिंग पहले से ही कहते आ रहे हैं कि खिलाडियों के मांग और उनके बयान बार-बार बदल रहे हैं और उनकी एक मांग पूरी होती है तो दूसरी शुरू करते हैं हुआ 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 हुआ